हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे फेफड़े को अंदर से साफ और मजबूत करने के उपाय के बारे में। कफ को करता है कम लहसुन। लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। इसके सेवन से कफ कम हो जाता है। भोजन करने के बाद एक कली लहसुन खाने से फेफड़े साफ होते हैं। लहसुन के सेवन से इम्यून सिस्टम भी मजबूत होता है। रोज सुबह एक कच्ची कली लहसुन की खाने से भी फायदा होगा। इसके अलावा लहसुन खाने से शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा भी कम होती है, जो दिल को स्वस्थ रखता है। शरीर के लिए जरूरी है लाइकोपेन। टमाटर, तरबूज, पपीता, गाजर, शकरकंद जैसे खाद्य पदार्थों में लाइकोपेन पाया जाता है, जो अस्थमा के रोगियों के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। इसके अलावा इसमें कैरोटीनॉइड और एंटीऑक्सीडेंट भी होता है, जो फेफड़ों के कैंसर से बचाने में सहायक होता है। विटामिन सी फेफड़ों के लिए फायदेमंद। सभी खट्टे फलों जैसे नींबू, संतरा, कीवी, अंगूर, टमाटर, अनानास और स्ट्रॉबेरी आदि में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। इन सभी में एंटीऑक्सीडेंट काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। विटामिन सी के सेवन से फेफड़े मजबूत होते हैं। इसके अलावा विटामिन सी शारीरिक मजबूती के लिए भी महत्वपूर्ण होता है। इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। फेफड़ों के लिए तुलसी एक बेहतरीन औषधि। अक्सर सर्दी जुकाम के समय फेफड़ों में जमा होने वाले कफ को दूर करने के लिए तुलसी के काढ़े का सेवन लाभकारी माना जाता है। तुलसी में भी एंटीऑक्सीडेंट गुण होता है। तुलसी के पत्तों को सुखाकर उसमें कत्था, मेंथॉल और इलायची बराबर मात्रा में पीस लें और इसमें एक चम्मच पीसी हुई चीनी मिलाकर दिन में दो बार आधा चम्मच खाने से फेफड़ों में जमा हुआ कफ कम होता है। फेफड़ों को मजबूत करने के अन्य उपाय। फेफड़ों को मजबूत बनाने के लिए प्राणायाम और योगासन करना काफ़ी अच्छा होता है, इसलिए नियमित प्राणायाम और योगासन जरूर करना चाहिए। फेफड़ों को मजबूत करने के लिए प्राणायाम सबसे बेहतर इलाज है, क्योंकि इसमें श्वसन प्रक्रिया के दौरान फेफड़ों में मौजूद सभी गंदगी बाहर निकलती है।